अम्बाला शहर ने पुल्वमा में हुए काईराना आतंकी, हमले में शहीद हुए देश के जवानों को श्रधानजली अर्पत की तथा आक्रोश प्रकट करते हुए सरकार से करी, कार्यवाही की मान की. और 370 को सरकार किसी भी हालत में खतम करें, में अब पाकिस्तान को सबक देना चाहते हैं कि पाकिस्तान मुर्दाबाद नला लगाकर के पाकिस्तान के आतंक वादियों को जग्से समू演ूरू दोरी निस्ट करने की मांग ऽाच नश्तान को कि आपकी सरकार से मांग यह है कि 40 जवानों का बदला जल से जल दिया जाए पाकिस्तान में घुश करके उसको नाभूत किया जाए ताकि वो जिंदगी में कभी भारत की तरफ देखने की हिमाकत ना कर सका ऐसा सबक उसको सिखाना है ऐसा सबक सिखाना है कि उसका नाम निशान में जा इस दुनिया से तो सबसे बढ़िया रहेगा अच्छा धार तीन सो सकतर और है भारत के लिए कुष्ट है उसको समाप्त करना ही एक मातर बिकल्प है तभी भारत जाकर के सही दिशा में जाएगा और भारत से आतंगवाद मिखेगा आतंगवाद का एक जरिया तीन पर जाएगा अच्छा पर जाएगा अच्छा पर जाएगा आज हमारी शफैना शक्षम है कर उचकर दिखाने में और हमें भी अपना अभी जो फून हमारा गरम है उसको ठंडा नहीं होने दिना एक आंतकवाद के खिलाब अंदोलन जो हमने आए जो गंटे का जर्ना दिया यह अंदोलन तब तक चारी देहेगा आज आज आप सब इतनी संख्या में इस चर्धांजली सबह में पहुंचे आप सब का अभार और हम मैं अपनी तरफ से आप सब की तरफ से पुर्दपूरे देश वासियों की तरफ से उनमन करता हूं तुश्बतित करता हूं अर्याना की स्वास्तियगम खेल मंत्री शिरिमान अनिलवीची जरा बताएंगे हमारी चंता को जो जो जवान शेही दिम्या उस्ते आप नहीं तरफ साब लिया जाएगा और सेना को अधने स्टेरी एगे और सेना ने तरह कर दोने कि दोंशे देरी इस अमयरवत इस ठांप और की स्टेरी उसमा श्रीर संगति कि दुटार के दिए आतर भाइगे ढिंदे। आज बीच में अमवाला शाहर प्रेल नगर गौवर्मेंट सीनिय स्केंडी स्कूल के कारेवाहर परदान्य चार्य संजु मैडम जी उपस्तित है आज हम इनसे जानेंगे कि जो ये आतंकी हमला हमारे भारत के जिसमें 42 जवान शहिद हुए है आज कहीं जगा में भिन्विंस पत्रों में उन्हें सरधांजली दी गई और 42 जवान जो शहिद हुए है उनके बारे में कुछ इनकी मन की अशंका को जानेंगे हमारे सुन्यों है भारत माता के बीर जवान, 42 जवान जो आतंकी हमले में मारे गई इस समय देश के लिए बड़ा दुप का समय है अतंकवादियों की ये बड़ी कायरता पूर्ण कारवाही है जो उन्होंने च्छिप कर की है इस तुक की घड़ी में हम शहीदों के परिवारों के साथ सम्मेदन अव्यक्त करते हैं पर मातमा उनको इदुख सहने की शक्ति दे अब तो समय करने का है अगर अब ना किया तो कभ करेंगे भाई ओ आप उन माके उनने उनसे कि पूतों के जनन क다고 हुए आप उनसे उनको का पुचलता कि और उनके घर में क्या है आज आप तेकने हुए घर में चुला तक निय जलरा और मैं उननों जोंट 다나ू भायो मैं फिर कहना चाहता हूँ आप लोगों से और आज जंडली के इस पावन स्थल से कि ये संदेश पूरे भारत वर्ष में भैज जाना चाहिए कि जब तक हमारे नेता पाकिस्तान का पर्मनेंट इलाज़ नहीं कर देते कोई इलेक्षन नहीं होगा पूरे भारत में संदेश को जिलावो कि हर जंता ये एलान कर दे कि पहले पाकिस्तान को ठोको उसके बाद हमारे बीच में वोट मांगने आना नहीं तो मत आना